Pushpa the rise के ब्लॉकबस्टर होने के बाद साउथ फिल्म इंडस्ट्री के most stylish star Allu Arjun अब इसके सीक्वल Pushpa The Rule की शूटिंग शुरू होने का इंतजार कर रहे हैं। Sukumar के निर्देशन में बनी यह फिल्म जल्द ही फ्लोर पर आएगी। अभिनेता ने blockbuster film Pushpa the rise में लाल चंदन तस्कर pushpa राज के किरदार से करोड़ों लोगों का दिल जीता था। इस फिल्म को कर allu arjun का नाम पैन इंडिया के सुपरहिट स्टार्स की लिस्ट में शुमार हो चुका है। उन्होंने इस फिल्म के लिए कड़ी मेहनत की, यहाँ तक कि कई महीनों तक वे कंधों के दर्द से भी जूझते रहे और अब भी उन्हें कभी-कभी इस परेशानी का सामना करना पड़ता है। ये बात खुद उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान बयां की थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अभिनेता के एक खूंखार तस्कर बनने के लिए उन्होंने कितनी Fees ली थी? आइए जानते हैं। Pushpa को करने के बाद allu arjun एक ग्लोबल स्टार बन चुके हैं, जिनके स्टेप्स विदेशों में भी खूब लोकप्रिय हो चुकी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अभिनेता ने इस फिल्म के box office पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई करके अपनी Fees में इजाफा किया है। Pushpa के लिए मेकर्स ने allu arjun को तकरीबन 60 करोड़ रुपए का बड़ा अमाउंट दिया था। हालांकि अब उनकी Fees लगभग दोगुनी हो चुकी है। जानकारी के मुताबिक Pushpa के ब्लॉकबस्टर होने के बाद allu arjun अपने अपकमिंग फिल्म प्रोजेक्ट की 100 करोड़ की Fees चार्ज कर रहे हैं। उन्होंने Pushpa The Rule के लिए मोटी तनख्वाह की मांग की है। अभिनेता की नई पारिश्रमिक की मांग को सुनकर फिल्म मेकर हैरान हैं। उन्होंने फिल्म के सीक्वल के लिए भी 100 करोड़ रुपए की डिमांड रखी है। Pushpa the rise के लिए उन्होंने इससे आधी Fees ली थी, लेकिन उसी के सीक्वल के लिए वे डबल अमाउंट चार्ज कर रहे हैं। हालांकि भूमिका या फिल्म के बारे में कोई जानकारी सामने नहीं आई, लेकिन अभिनेता के इतनी बड़ी Fees को हर किसी ने चौंका दिया है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।